तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप 2021 का पोर्टल में यहाँ पे मैं ओपन कर चुका हूँ, जिसका डेट एक बार फिर से एक्सटेंड किया गया है, यानी कि बढ़ाया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन 30/11/2021 तक, यानी कि गाइस अब इस डेट को जो है 30/11/2021 तक कर दिया गया है, यानी कि एक महीना सात दिन इसे बढ़ा दिया गया है। लेकिन गाइस यहाँ पे मैं उम्मीद करता हूँ कि इसके बाद से कोई भी डेट यहाँ पे एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। इसीलिए गाइज अगर आप अभी तक फॉर्म नहीं फिल किए हैं तो गाइज आप फॉर्म फिलअप कर लीजिए। और उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं एक जानकारी यहाँ पे मैं आपको और दे दूँ कि तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है bank account number should be in the name of the student only. तो गाइज इसका मतलब सीधा सा हुआ कि जो भी बैंक अकाउंट आप इसमें डालेंगे तो वो बैंक अकाउंट जो है आपके नाम से ही होना चाहिए और ज्वाइंट अकाउंट नहीं होना चाहिए। हाँ, उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देखते हैं joint account number is not accepted, यानी कि गाइज अगर आपका अकाउंट ज्वाइंट है, अगर उसी अकाउंट को आप इसमें डालते हैं तो वो यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, आपका आवेदन जो है रिजेक्ट हो जाएगा हो जाएगा। तो guys Bihar post matric scholarship form भरने के लिए कौन कौन सी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है, मैं इस पे ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, जिस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फॉर्म को कैसे फिल करते हैं मैं इस पे भी वीडियो बना बना चुका हूं। दोनों वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो गाइस आप जाइए वीडियो देखिए और वीडियो देख करके स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके आप खुद से बिहार स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल कर सकते हैं। फिर भी गाइस अगर आप फॉर्म को फिल करते वक्त किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो तो आप हमसे कॉल पे भी बात कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट की इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं, आप ऑन द स्पॉट आपको रिप्लाई भी मिलेगा मिलेगा। तो गाइस अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने channel पे इसी तरह का वीडियो लाते रहता हूं। तो गाइस अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, क्योंकि मैं अपने channel पर इसी तरह का वीडियो लाते रहता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ गाइज कि आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।